मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर में अब फ्रंट लाइन वर्कर्स को कोविड 19 का टीका लगाया जाएगा, जिसके चलते स्वास्थ्य विभाग अपनी तैयारियों में जुटा हुआ है। इस संबंध में स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों द्वारा चर्चा की गई। देखिए एक खास रिपोर्ट। इंदौर में हेल्थ वर्कर्स के बाद अब फ्रंट लाइन वर्कर्स को कोविड 19 का टीका लगाने की तैयारी जोरों पर है। इसे लेकर जहां स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी तैयारियों को लेकर मंथन कर रहे हैं, वहीं कनिष्ठ अधिकारियों को महत्वपूर्ण दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं। आगामी 8 फरवरी से फ्रंटलाइन वर्कर्स को टीका लगाया जाएगा। कोविड नोडल अधिकारी डॉक्टर अमित मालाकार ने कहा कि 8 फरवरी से फ्रंटलाइन वर्कर्स का टीकाकरण किया जाएगा। इसे लेकर प्लान तैयार किया जा रहा है। फ्रंटलाइन वर्कर्स के हिसाब से ही वैक्सीन आएगी। थर्ड फेज को लेकर भी तैयारियां की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि कोवैक्सीन को लेकर संशय की स्थिति लोगों में नहीं होना चाहिए। कहीं से भी अप्रिय घटना की सूचना नहीं मिली है।
देखिए, राज्य शासन से प्राप्त निर्देशों के अनुसार अभी हमें आठ तारीख से फ्रंट लाइन वर्कर्स का हमें सेशन स्टार्ट करना है। अभी पूरी टीम अभी पूरी टीम इसी में बैठी हुई है। मेरे साथ में जो डीआईओ साहब बैठे हुए हैं, हमारे डेटा मैनेजर बैठे हुए हैं, हमारे एपिडेमियोलॉजिस्ट बैठे हैं, हम उसी की प्लानिंग में लगे हुए हैं। बेसिकली हमें कोवैक्सीन का डोज आएगा और लगभग 10 परसेंट के आसपास हमारे पास में कोविशील्ड आएगा इसमें। देखिए, टोटल हितग्राहियों की यदि बेनिफिशरीज की संख्या यदि देखते हैं तो लगभग तीस हज़ार के आसपास हितग्राही रहेंगे, जिन्हें हमें फ्रंटलाइन वर्कर्स के रूप में उनको कोविड उनको वैक्सीनेट कराना है। उन्हीं के हिसाब से लौट आएगा। फ्रंटलाइन वर्कर्स चूँकि द्वितीय चरण में अब आ गए हैं वैक्सीनेशन के, पहले चरण के वैक्सीनेशन में हमने हेल्थ केयर वर्कर्स को वैक्सीन लगवाया था, तदुपरांत अब हम फ्रंटलाइन वर्कर्स को लगा रहे हैं। उसके बाद राज्य शासन और जिला प्रशासन के निर्देशानुसार हम आगे जो हमारा जो थर्ड फेज पे जब हम 50 साल से अधिक वालों के लिए भी तैयारियां हमारी चल रही हैं, साथ ही साथ हम अभी चूँकि आठ तारीख को हमारा सेशन फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए स्टार्ट करना है, उसकी सेशन की साइट प्लानिंग और ये सारी चीज़ों की तैयारियाँ चल रही हैं अभी।
डॉक्टर मालाकार ने कहा कि फ्रंटलाइन वर्कर्स का सेशन चार दिन में पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। आगामी 8, 10, 11 व 13 तारीख को टीका लगाया जाएगा।
देखिए, आठ तारीख से वैक्सीनेशन फ्रंटलाइन वर्कर्स का स्टार्ट होना है और उसके बाद हम ये चार दिनों में पूरा सेशंस को हमें कंप्लीट करना है। हो सकता है कि बाद में हम एक एक दिन या दो दिन मॉपअप के लिए हमें राज्य स्तर से निर्देश प्राप्त होंगे तो हम मॉपअप राउंड भी करेंगे, लेकिन हमारा टारगेट है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जल जितनी जल्दी हम बेनिफिशरीज़ को बेनिफिट दिलाने में सक्षम होंगे वो वैसे सेशन प्लान कर रहे हैं। अभी आठ, दस, ग्यारह और तेरह तारीख।
देखा जाए तो इंदौर में अब स्वास्थ्य विभाग का अमला फ्रंटलाइन वर्कर्स को टीका लगाने की तैयारियों में जुट गया है। MP News के लिए इंदौर से धर्मेंद्र यादव की रिपोर्ट।